नमस्कार दोस्तों, Aviral Times में आप सभी का स्वागत है। एस सी यानी अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कोटे को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने गुरुवार को बड़ा फैसला सुनाया है। Chief justice D Y Chandrachud की अध्यक्षता वाली सात जजों की बेंच ने एस सी में कोटे के अंदर कोटे को मंजूरी दे दी है। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले का मतलब है कि अब एस सी कोटे में सब कैटेगरी किया जा सकता है। जब यह सीजेआई चंद्रचूड़ की यह बेंच फैसला दे रही थी, तभी एक जज ने पंडित नेहरू के खत का जिक्र किया। दरअसल सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस पंकज मिथल ने आरक्षण नीति पर नए सिरे से विचार करने की वकालत करते हुए गुरुवार को देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू द्वारा 1961 में लिखे गए एक पत्र का हवाला दिया, जिसमें उन्होंने किसी भी जाति या समूह को आरक्षण और विशेषाधिकार देने की प्रवृत्ति पर दुख जताया था। जस्टिस पंकज मिथल ने कहा कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 27 जून 1961 को सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों को संबोधित अपने पत्र में किसी भी जाति या समूह को आरक्षण और विशेषाधिकार देने की प्रवृत्ति पर दुख जताया था और कहा था कि ऐसी प्रथा को छोड़ दिया जाना चाहिए और नागरिकों की मदद जाति के आधार पर नहीं, बल्कि आर्थिक आधार पर करने पर जोर दिया जाना चाहिए। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति मदद की हकदार हैं, लेकिन किसी भी तरह के आरक्षण के रूप में नहीं, विशेषकर सेवाओं में। पंडित नेहरू ने अपने पत्र में कहा था, मैं चाहता हूं कि मेरा देश हर चीज में प्रथम श्रेणी का देश बने। जिस क्षण हम दो यम दर्जे को बढ़ावा देते हैं, हम खो जाते हैं। उन्होंने पत्र में लिखा था, पिछड़े समूह की मदद करने का एकमात्र वास्तविक तरीका अच्छी शिक्षा का अवसर देना है। इसमें तकनीकी शिक्षा भी शामिल है, जो अधिक से अधिक महत्वपूर्ण होती जा रही है। बाकी सब कुछ एक तरफ की बैसाखी का प्रावधान है, जो शरीर की ताकत या स्वास्थ्य में कोई वृद्धि नहीं करता है। दरअसल प्रधान न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली सात सदस्यीय संविधान पीठ ने छह दशमलव एक के बहुमत से गुरुवार को व्यवस्था दी कि राज्यों को अनुसूचित जाति यानी कि एससी और अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी में उपवर्गीकरण करने की अनुमति दी जा सकती है, ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि इन समूहों के भीतर और अधिक पिछड़ी जातियों को आरक्षण दिया जाए। सात जजों की संविधान पीठ ने ईवी चिन्नैया के 2004 के फैसले को पलट दिया, जिसमें अनुसूचित जातियों के भीतर कुछ उपजातियों को विशेष लाभ देने से इनकार किया गया था। धन्यवाद।